बाई और बेहनों, ये हम अक्सर कहते सुनते आये हैं कि भारत की आत्मा गाउं में बस्ती है, लेकिन आजहादी के दसकों दसक बीद गए, भारत के गाउं के बहुत बड़े सामर्त को जकड़ करके रखा गया। गाउं की जो ताकत है, गाउं के लोगों की जो जमीन है, जो गर है, उसका उप्योग गाउं के लोग अपने विकास के लिए पूरी तरग करही नहीं पाते थे। उल्टा, गाउं की जमीन और गाउं के घरों को लेकर विबात, लड़ाई जगड़े, अवैद कप्चों में, गाउं को लोगा की उर्जा, कौड कछरी, न जाने कितनी कितनी मुसीबते जेलनी पड़ती थी। समय और पैसा बरबाद होता था, और ये चिंता आज की नहीं है, गांदी जी ने भी अपने समय में इसे लेकर चिंता जाहिर की थी। इस थीति को बदलना हम सब की जिम्मेदारी होनी चाहिए है। मैं इस दिशा में तब से काम कर रहा हूं जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था। हमने इस समस्या से निपटने के लिए गुजरात में समरस ग्राम पंचात अभियान चलाया था। मैंने देखा हैं कि सही प्रयास किये जाएं तो पूरा गाउं मिलकर उसे आगे बढ़ाता है। और अभी सिवराज जी वरनन कर रहे थे कि आज मुझे इस दाईत्व को 20 साल पूरे हो रहे है। और जब वो सिवराज जी बोल रहे थे हैं तो मुझे यार आया कि मैं जब पहली बार मुख्यमंत्री बना और मेरा जो पहला बड़ा कारकम था। वो भी गरीब कल्यान मिला था। और अब मुझे खुसी हैं कि 20-12 साल का आखरी दिन भी मैं आज गरीबों के लिए कारकम में जुड़ा हुआ हूँ। ये शायद इस्वरी संकेत है कि मुझे लगातार मेरे देश के गरीबों के सेवा करने का सौभागे मिलता रहा है। खेर मुझे विश्वास है स्वामित्वय योजनाभी आप सबकी भागिदारी से गराम स्वराज का एक उधारन बनेगी। अभी हमने इस कोरोना काल में भी देखा है कि कैसे भारत के गावों ने मिलकर एक लक्ष पर काम किया, बहुत सतर्ता के साथ इस महामारी का मुकाबला किया। गाव वालों ने मोडल खड़ा किया, बाहर से आये लोगों के लिए रहने के अलग अंतजाम हो, भोजन और काम की व्यवस्ता हो, वैक्सिनेशन से जुड़ा काम हो, भारत के गावों बहुत आगे रहे हैं, गाव के लोगों की सुझबुझ ने भारत के गावों को कोरोना स कापी हद तक बचा करके रखा,